नमस्ते दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर तंबाकू खाने से आपके दान्त खराब हो गए हैं तो आज माए ये आसान सा घरेलू उपाए दोस्तों दुनिया भर में कई लोग हैं जो तंबाकू का सेवन करते हैं वहीं कई लोग समय रहते इस बुरी आदत को छोड़ भी देते हैं लेकिन इस से उनके खराब हुए दान्त चमक नहीं पाते हैं ऐसे में मोती जैसे चमकते दान्त आपकी सुंदरता और व्यक्तित्व म अपने दान्तों को साफ करने की कोशिश कर रहे हैं तो फिर जली हुई लकड़ी के कोईले को बारीक पीस कर उससे अपनी उंगलियों की मदद से मसाज करें ऐसा करने से दान्तों के पीले पन को दूर होने से कोई नहीं रोक सकता दूसरा है हींग दान्तों को सफेद करने के आप रसोई में पड़ी हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ जादा नहीं करना है बस इतना करना है कि हींग पाउडर को पानी में उबाल का ठंडा करना है। अब दिन में दो तीन बार इस पानी से कुला करें। ये नुस्खा आपके दातों का दर्द भी कम करेगा और दातों में चमक भी आएगी। तीसरा है नमक और सरसो का तेल। नमक से दान साफ करने का सबसे पुराना उपाय है। इसके लिए नमक में दो से तीन बून सरसो का तेल मिलाकर दान साफ करें। आपके दात चमकने लगेंगे चौता है नमक से साफ करें दात को बहतरीन दिखाने के लिए एक नीबू के छिलके में एक चुटकी नमक लगा कर उससे दातों को रगड़ें इससे दातों के धबे चले जाते हैं दरहसल नीबू में वाइटमिन C होता है और नमक आयरुवेद के अनुसार गंदगी को साफ करता है इसलिए ये दातों के लिए अदबुद माना जाता है पांच वह गाजर का सेवन करें दोस्तों गाजर से दातों के दाग दबे दूर करने में मदद इसलिए मिलती है क्योंकि गाजर खाने से इसमें मौझूद रेशे दातों की अच्छे से सफाई कर देते हैं दातों को कौनों की गंदियों को जल दूर करने में सायक होते है छटा है हल्दी दोस्तों ये उपाए भी कारगर हो सकता है कि हल्दी में सरसों का तेल और नमक मिलाकर दांतों में मंजन की तरह मलने से भी दांतों का पीलापन ठीक होगा यदि आपके दांतों में पीलापन हो तो ये बेहदी फाइदेमन हो सकता है तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी ऐसे ही और हेल्थ के वीडियो देखते रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें